अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रज़िया भी है। मेरे बच्चे का नाम हैदर है। मेरे बच्चे को ऐसा टेंशन से पीपी हो को नस फटी है दिमाग की। यहाँ करे इलाज सरकारी हॉस्पिटल में और बसवेश्वर में बताए कम नहीं हुआ। फिर शोलापुर को ले को गए, इतने लाख डेढ़ लाख रुपए गए दो दिन में जो। अब कैसा करना, वो जो आपकी मदद चाहिए, मदद कीजिए। बच्चे की माँ हूँ मैं, बच्चे की मदद कीजिए, दुआ कीजिए ज़रा। बच्चे का इलाज चल रहा है, अभी हॉस्पिटल से नहीं है, अब कितना होने वाला है कि खर्चा। अभी तक खर्चा बोले नहीं, अब डेढ़ लाख रुपए तो गए। अब दो दिन पीर के दिन, मंडे के दिन लेकर गए, मंडे के दिन लेकर गए। आज तीसरा दिन है आज, फिर आप तीन चार दिन रखने वाले हैं। आप बोल नहीं सकते कितना खर्चा आ रहा है कि मेरा। आप लोग मदद किए, दुआ किए। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे शौहर का नाम मोहम्मद हैदर अली है। मेरे शौहर अचानक मेरे शौहर को बीपी हाई होने की वजह से दिमाग की नस फटने की फट गई और बड़े दवाखाने में लेकर गए थे और उसके बाद वहाँ नहीं होने की वजह से नहीं हुआ वहाँ इलाज और भाई जय जय हॉस्पिटल में लेकर गए और वहाँ भी वो लोग बोले नहीं नहीं हो सकता हमारे यहाँ से, बोलने से हम शोलापुर गंगा माई हॉस्पिटल में लेकर गए मेरे शौहर को। तीन दिन हो गए आज को, तीन दिन में डेढ़ लाख रुपए चले गए और और मालूम नहीं आगे कितना जाता है कि नहीं मालूम। आप तमाम लोगों से गुजारिश चाहती हूँ, मेरे जोड़े के वास्ते आप तमाम लोग से गुजारिश चाहती हूँ कि मदद कीजिए आप। मेरा छोटा मासूम बच्चा है, मैं मेरे जोड़ा की सलामती के वास्ते आपसे गुजारिश चाहती हूँ, आप मदद कीजिए मेरे शौहर का। आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। इस इस वीडियो में गूगल पे और फ़ोन पे फ़ोन पे अकाउंट नंबर डाला जाएगा। आप तमाम से गुजारिश है कि मेरे देवर का नंबर है ये, उस पर पैसे डाले डाल दीजिए, मदद कीजिए आप। आप सबसे गुजारिश चाहती हूँ मैं, मेरा जोड़ा सही सलामत आन दे, आप सबकी दुआ चाहती हूँ मैं। मेरा छोटा सा बच्चा है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
Buland Parwaz Colony Gulbarga में हैदर अली नामी हमारे एरिया के जो एक दोस्त थे, उनको अचानक बीपी हाई होने की वजह से ब्रेन वेन डैमेज हो गई। नस डैमेज होने से दिमाग में खून जमा हो गया था। घर वालों को जिस तरह से इतला हुई तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल जिम्स में एडमिट किए थे, वहाँ पर इलाज नहीं हुआ। नहीं होने की वजह से शोलापुर को शिफ्ट किया गया है गंगा माई हॉस्पिटल में। मैं तमाम अवामुन्नास से जो मेरा ये वीडियो देख रहे हैं, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप लोग फाइनेंशियली थोड़ा हेल्प कीजिए, क्योंकि इनके हालात बहुत कमज़ोर है, माशी हालात। ऑलरेडी ये लोग जिस तरह जैसे ही शोलापुर लेकर गए, डेढ़ से डेढ़ से दो लाख रुपए करीब तक अभी तक ये लोगों के पैसे खर्च हो गए हैं। आगे इलाज के लिए ब्रेन का जो ऑपरेशन है, ऑपरेशन होना होना है, जिसमें जो है ये लोगों को आठ से दस लाख रुपए तक भी ख़र्च आ सकता है। तो अवामुन्नास से मेरी गुजारिश है, जो हो सकता है इन लोगों के लिए फाइनेंशियली हेल्प करें और ख़ास कर कर दुआ भी करिए कि जल्द से जल्द जो है सेहतियाब हो ताकि घर पे वापस आ जाए। इस वीडियो के आ, में जो आपको एक मोबाइल नंबर दिया जा रहा है, जिस पे फ़ोन पे, गूगल पे है और अकाउंट नंबर भी मौजूद है। अगर आपको किसी तरीके से इंक्वायरी भी अगर करना चाह रहे हैं तो उस नंबर पे कॉल करिए। ये उनके छोटे भाई अहमद का नंबर है। आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर कर आप जो हेल्प करना चाहते हैं कर।